तो बिल्कुल देखिए, आपको इतना फ़ायदा मिला है और बहुत खुशी होती है दर्शकों हमें ये सुन के, ये जान के कि जो नुस्खे आपको हकीम साहब बताते हैं वो आपको रोग मुक्त बनाने के साथ साथ आपके मुंह पर एक मुस्कान आ जाती है कि हाँ, यही वो ट्रीटमेंट था जिससे हम अभी तक चूक रहे थे। तो ऐसे ही आप लोग भी दर्शकों रोग मुक्त हो सकते हैं। कार्यक्रम लाइव है, लाइव आप लोग कोई भी रोग संबंधी अपना सवाल हकीम साहब से कर सकते हैं। बात अगले कॉलर से, सुदेश जी हैं पानीपत से, स्वागत है आपका।
नमस्कार मैडम।
जी नमस्कार।
नमस्कार हकीम साहब।
जय हिंद, आदाब।
जय हिंद। सर मेरा सवाल है, मेरे पति गड्ढा कूदते हुए गिर गए थे, वो आर्मी में हैं।
हम्म।
हम्म
और उस दिन हमने सवाल किया था लेकिन आपने जवाब बताया था, टीवी में कुछ खराबी हो गई थी, इस वजह से हम सुन नहीं पाए।
हम्म।
और उनके एक घुटने में दर्द रहता है, कट कट की भी आवाज आती है और थोड़ी सूजन भी आ जाती है। दवाई खाते हैं तो आराम हो जाता है, फिर वही शिकायत फिर शुरू हो जाती है। एक साल हो गया।
अच्छा, वो फौज में है या रिटायर हो गए?
और
कितनी उम्र है उनकी?
उनकी सैतालीस अड़तालीस साल है, फौज में ही है, अभी रिटायर होने वाले हैं जु-, जुलाई में।
ठीक है, ठीक है।
जी।
अच्छा देखिए, आप लिख लें। देखिए, उनको आपको देना है गोंद सियाह। गोंद सियाह हम कहते हैं अपनी भाषा में, इसे आसान भाषा में काला गोंद कहते हैं। ये फौजियों के भी बड़ा काम आता है, क्योंकि फौज में जो ट्रेनिंग होती है उस वक्त तो पता नहीं चलता, लेकिन बाद में बड़ी तकलीफ होती है बुढ़ापे में। तो गोंद सियाह यानी काला गोंद असली मिलना ज़रूरी है, नकली बहुत मिल रहा है। तो ये देखिए पंद्रह सोलह रुपये रोज़ का इलाज है। एक काला गोंद जो काले रंग का होता है, जायके में कड़वा होता है, लेकिन इसकी जगह लोग एलवा दे देते हैं, कोई कुछ दे देता है, कोई कुछ देता है। ये एलवा नहीं है, ये कोई और गोंद नहीं, एक अलग टाइप का गोंद है जो अगर आपको असली मिल गया तो पंद्रह सोलह रुपये रोज़ का इलाज है। एक ग्राम रोज़ाना खाना होता है, आधा ग्राम सुबह, आधा ग्राम शाम, और फ़ायदा ये पाँच सात दिन बाद करता है, लेकिन ये रोग की जड़ पर काम करता है। अभी आप टीवी देख रहे थे तो एक त्यागी जी का फ़ोन आया था, किस कदर उनकी पत्नी को फ़ायदा हो गया। जिसको भी असली मिल गया उसको रोगमुक्त होना मुमकिन है। असली लेना आपकी जिम्मेदारी, आधा आधा ग्राम दिन में दो बार खिलाएं, सौ ग्राम भी असली मिल गया तो फ़ायदा होना मुमकिन है।
तो दर्शकों देखिए, जो भी रॉ मटेरियल आप लोगों को हकीम साहब यहाँ पे बता रहे हैं, अगर आप लोग वो मंगवाना चाहते हैं तो हकीम साहब की कंपनी से मंगवा सकते हैं। हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके अगर मार्केट में आपको कहीं भी कोई भी रॉ मटेरियल दिखता है, चाहे वो गोंद सिया हो, गोंद मोरिंगा हो, जैतून का सिरका हो, एलोवेरा का सिरका हो, या फिर जैतून का नमक हो, कलौंजी का नमक हो, तमाम ये रॉ मटेरियल अगर कहीं भी आपको मार्केट में मिलते हैं, सबसे पहले क्वेरी कर लीजिए हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके कि जो आपके पास रॉ मटेरियल है क्या ये असली है या नकली है। बिना पहचान किए आप लोग इसका सेवन बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि अगर आप लोग इसका सेवन करेंगे तो कहीं ना कहीं आपको साइड इफेक्ट हो सकते हैं अगर वो नकली हुआ। इसलिए मैं बार बार आप लोगों से दर्शकों कहती हूँ कि कॉपी पेन लेके बैठिए, एक एक बात को नोट डाउन कर लीजिए। कार्यक्रम में कॉल नहीं लग पाता है, आप लोग हेल्पलाइन नंबर पे 24 आवर्स कभी भी कॉल कर सकते हैं। हकीम साहब, आप जो गोंद सिया का जिक्र यहाँ पे करते हैं, जो कि हर एक ऐसे व्यक्ति को मतलब अपने पैरों पे खड़ा कर देता है जो कि ना तो चल पाता था, दर्द से दिन रात वो लड़ता रहता था और किसी ना किसी और का सहारा लेके उसे उठना पड़ता था। गोंद सिया का इस्तेमाल एक क्वांटिटी में करना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि अगर इसका अत्यधिक सेवन कर लिया जाए क्या उसका नुकसान भी हो सकता है?
और देखिए, गोंद सियाह तो एक ऐसा रॉ मटेरियल है जो बहुत तेज़ है, लेकिन नहीं कभी हम हल्दी ज़्यादा यूज़ कर लें वो भी नुकसान दे सकती है, नमक भी ज़्यादा नुकसान दे सकता है, ब्लड प्रेशर बढ़ा सकता है, हर चीज़ नुकसान दे देती है।
बिल्कुल। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल।
पानी भी नुकसान दे सकता है अगर हद से ज़्यादा खा लिया जाए, खाना भी नुकसान दे सकता है। तो क्योंकि ये तो दवा का मामला एक रॉ मटेरियल है, काश पूरे हिंदुस्तान को असली मिल जाए, लोग नकली बहुत दे रहे हैं। अब इसकी डिमांड विदेशों से इतनी आ रही है, लेकिन इसका असली होना बहुत ज़रूरी है। और दुबई में इसकी बड़ी ज़रूरत है, खाड़ी के मुल्कों में, अमेरिका तक इसकी डिमांड है। असली की पहचान जिनको है उन लोगों को फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी, स्वागत है हकीम साहब।
बहुत धन्यवाद आपका।
हकीम साहब, बात करूं अगर मैं जैतून के सिरके को लेके, तो हमने तो कभी नहीं सुना था कि जैतून नाम का भी एक सिरका आता है। जैतून का नाम हमने ज़रूर सुना है, लेकिन अब जैतून का सिरका भी इतना फ़ायदेमंद हो रहा है, जो शुगर के पेशेंट हैं उनको तो ये राहत दे ही रहा है, उनकी शुगर कंट्रोल भी हो रही है और साथ ही साथ जो रोगी नहीं है उनके लिए भी ये बहुत लाभ दे रहा है।
हाँ देखिए, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आम तौर पर लोग नहीं जानते और उनका परिचय मैं नहीं कराया, जैसे गोंद सियाह, सफ़ेद गोंद मोरिंगा, और आने वाले वक्त में भी बहुत सारी चीज़ें मैं
जी। बिल्कुल। जी जी। हम्म।
जी।
नई परिचित कराऊंगा, परिचय कराऊंगा।
बिल्कुल। जी जी।
मैं बड़ी उससे हिंदी बोलता हूँ, जितनी भी आती है उसमें कोई गलती हो तो माफ़ी।
जी। नहीं नहीं।
तो आने वाले वक्त में भी मैं बहुत सारी नई चीज़ें जो आमतौर पर लोग यानी दवा वाले और हकीम भी नहीं जानते, लेकिन उन पर सबसे पहले रिसर्च होती है कि किस चीज़ के लिए कितना फ़ायदा करते हैं। जब हज़ारों लाखों लोग पर ये इनका अनुभव कर लेते हैं तो फिर पब्लिक कर देते हैं कि ये चीज़ अगर इतनी मिकदार में ली जाए तो लोगों को फ़ायदा हो सकता है। तो फिर क्योंकि मेरे साथ व्यूवर्स हैं, हिंदुस्तान के 80% लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं, तो वो फिर फ़ायदा उठाते हैं। फिर तो आप देखते ही हैं कि कितनी फीडबैक कॉल्स आती हैं, कितने लोगों को फ़ायदा होता है। लेकिन मैं बस एक ही बात से दुखी हूँ कि जब मैं कोई चीज़ बताता हूँ तो वो मार्केट में असली होती है, लेकिन जब मैं बताने लगता हूँ और लोग लेने लगते हैं तो फिर लोग नकली देना शुरू कर देते हैं।
तो बिल्कुल दर्शकों देखिए, इस चीज़ से तो आप लोगों को सावधान रहना होगा कि जो कीमती रॉ मटेरियल आप लोगों को हकीम साहब बताते हैं वो ना सिर्फ आप लोगों के किसी भी रोग को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं, बल्कि आप लोग सोचने पर मजबूर हो जाते हैं क्या वाकई में ये मतलब ऐसा एक ट्रीटमेंट है कि हमें बड़े से बड़े रोग से निजात मिल सकती है। बिल्कुल दर्शकों यकीन मानिए, अपने अनुभव ही आप लोगों के साथ साझा करते हैं हकीम साहब। तो तुरंत आप लोग इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं जो आपके सामने आपकी टीवी स्क्रीन पे हैं, अगर आप लोग लाइव हकीम साहब से बात करना चाहते हैं। इसी के साथ कुछ कॉलर्स जुड़ गए हैं, बात कर लेते हैं। सुनील जी हरियाणा से, स्वागत है आपका।
नमस्कार जी, मेरे सब मेरे मैडम दो सवाल हैं जी।
जी बोलिए।
एक तो मेरे जी डिस्क में प्रॉब्लम है sir ji, L L three L four L five है जी, वो चिपकी हुई है बता रहे हैं।
ठीक है।
अच्छा जी, दूसरा फिर एक मेरी मैडम के हैं वो बाल बाल झड़ते हैं, मुंह पर का काले काले धब्बे हैं जी।
हम्म।
जी मेरी उम्र चालीस साल है मैडम,
आपकी उम्र क्या है और वाइफ की?
और उसकी उसकी पैंतीस साल है मैडम उसकी।
ठीक है।
हाँ भाई देखिए, एक तो आपके लिए ऐसा वेस्टर्न टॉयलेट बहुत ज़रूरी है, नहीं है तो सबसे पहले वो लगवाएं, कुर्सी वाला शौचालय, नहीं तो आपको बार बार फ़ायदा होगा, बार बार वही हो जाएगा। ये कोई मामूली परेशानी नहीं है। हमारे जो कमर के डिस्क हैं ये तीन इम्प्रेस हैं आपके, तो आपको देसी टॉयलेट में नहीं जाना, विदेशी में जाना है अपनी ज़रूरत के लिए। ये दवा से भी ज़्यादा ज़रूरी हो सकता है आप बग़ैर दवा के ही ठीक हो जाए अगर ये घर में हो तो, आप यकीन करें। तो नहीं है तो लगवा लें। और देखिए दो गोंद बता रहा हूँ, एक आपकी पत्नी के लिए और एक आपके लिए। याद रखना कि आपके लिए गोंद स्याह है, अभी मैं जिसका जिक्र कर रहा था काला गोंद, ये असली लेना ज़रूरी है। आधा ग्राम सुबह, आधा ग्राम शाम लीजिए, सौ ग्राम भी मिल गया तो आपके रोग के लिए काफ़ी होना चाहिए, लेकिन फ़ायदा पाँच सात दिन के बाद शुरू करता है, ये याद रखना। ये कोई अंग्रेज़ी दवा नहीं कि खाया और दर्द गायब। आपको ज़रूरत पड़े दर्द हो तो अंग्रेज़ी दवा भी ले सकते हैं इसके साथ। ये रोग की जड़ पर काम करता है। आधा आधा ग्राम सुबह नाश्ते के बाद और रात को खाने के बाद लें। पंद्रह सोलह रुपये रोज़ का इलाज है, दुनिया का सस्ता इलाज। आधा ग्राम सुबह, आधा ग्राम शाम खाएं, लेकिन असली लेना ज़रूरी है। काला गोंद भी कहते हैं, गोंद स्याह भी कहते हैं। नकली भरा पड़ा है, नेट पर भी बहुत नकली डाल दिया है लोगों ने। असली की पहचान आपको होनी चाहिए। आधा आधा ग्राम खाना आपके लिए काफ़ी, अगर सौ ग्राम भी मिल जाता है तो। और आपकी पत्नी के लिए एक और गोंद आता है, वो भी असली लें, गोंद मोरिंगा सफ़ेद। इसमें भी लोगों ने नकली डाल रखा है नेट पे, लाल ये पीला सा ये सब दे रहे हैं और लोगों को फ़ायदा नहीं हो रहा। गोंद मोरिंगा सफ़ेद, ये बर्फ़ी जैसा रंग का होता है, इसका पाउडर बनाइए। एक ग्राम रोज़ाना पानी में मिला के, दूध में मिलाकर या नारियल पानी में मिला के दें। बालों के लिए और चेहरे के निशानों के लिए, छीपों के लिए, मुहासों के लिए, और जो बच्चे की हाइट नहीं बढ़ती, अंडर एज अगर वो लें, उनको भी फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी, अगले कॉलर हैं बिजनौर से निशा जी, स्वागत है आपका।
अस्सलाम
जी वालेकुम अस्सलाम।
वालेकुम सलाम।
सर मेरे बेटे को मैंने मंगवाया था माजून आर केयर, तीन महीने हो गए।
हम्म।
सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपको अल्लाह पाक उम्र दराज करें।
फ़ायदा हो गया बच्चे को?
दूसरी जी मेरे बेटे को बहुत फ़ायदा, बहुत। अब कभी कभार है जो कभी कभार जो उसे थोड़ा सा खांसी हो जाती है, थोड़ा सा दमा था बेटे का, बहुत फ़ायदा है बहुत।
जी बेटा। और कोई सवाल है आपका तो अभी कर लीजिए।
और मेरा सवाल ये है, मैंने भी सिया गोंद मंगवाया था, मुझे भी मैंने तभी मंगवाया, मुझे भी ढाई महीने हो गए। मेरा भी बहुत बहुत मुझे बहुत आराम है, बहुत आराम। और तीसरा सवाल <laughs> तीसरा सवाल मेरा ये है सर,
बहुत धन्यवाद।
जी।
मेरा चेहरा जो है बहुत मुरझाया मुरझाया, स्किन बहुत बेकार हो रही है, थोड़ी सी नमी नमी झुर्री है, तो मेरे चेहरे पे सवाब और ग्लो लाने के लिए कोई अच्छा नुस्खा बताए।
हम्म। ठीक है।
अरे ज़रूर बताएंगे। सबसे पहले तो आपने हमें खुश कर दिया, बच्चे को भी फ़ायदा, आपको भी फ़ायदा, और ये हमारा फ़ायदा कि आपकी दुआ हमें मिल गई। देखिए, बच्चे को अभी छोड़ना नहीं, अगर कभी-कभी होता है ये पाँच महीने लेना चाहिए, पाँच छः महीने, तो अभी उसको और देना, माजून आर केयर दे रहे हैं ना आप, और देना, ये दुनिया के अच्छे नुस्खों में से है। आपको गोंसिया जब तक पूरा दर्द ना हो चला जाए, वैसे तो जितना आपने हासिल किया होगा उसी में फ़ायदा मुमकिन है। और वेस्टर्न टॉयलेट ज़रूर लगवा लें ताकि दोबारा से ना हो। वो देसी टॉयलेट में बैठने से ये बार बार होता है, फिर आप मुझसे शिकायत मत करना। अब चेहरे के ग्लो, शबाब और सिलवटें और छीपें हो जाती हैं। अब मर्दों को तो कुछ नहीं, लेकिन औरतों को सबसे ज़्यादा लगाव अपने शबाब से होता है, मैं जानता हूँ। तो देखिए, गोंद मोरिंगा सफ़ेद भी असली लें, गोंद मोरिंगा सफ़ेद असली लेना है, असली मिल गया तो आपकी ये फ़ायदा भी मुमकिन है। एक ग्राम रोज़ाना नारियल पानी में मिलाकर, दूध में मिलाकर या पानी में मिलाकर, जैसे आपके हालात है, सबको फ़ायदा देता है। ये भगवान की ऐसी देन है जिसको असली मिल गया, उसके चेहरे पर शबाब। देखिए, मैं बुढ़ा आदमी, मैं भी खाता हूँ कभी कभी, तो लोग मुझे बुढ़ा ही नहीं मानते। मैं बताता हूँ मैं साठ सिक्सटी प्लस हूँ, कोई यकीन ही नहीं करता। मैं क्या करूँ। बाल भी हैंगे मेरे, बालों के लिए बहुत अच्छा है। मेरे भी गिरने लगे थे बाल, मैंने तो नारियल पानी में मिला के ही खाया। बुढ़े आदमी के बाल जवानों से ज़्यादा है। मेरे सारे यार दोस्तों के सारे टकले हो गए, अब वो मानते नहीं मेरी बात। और आप मानिए, इसे इस्तेमाल करिए और फ़ायदा उठाइए। जो भी नुस्खे से आपको फ़ायदा हो पूरे सब में प्रचलित कर दीजिए, अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ससुराल में, मैके में, किसी को भी दर्द हो उसका रोग मुक्ति की जिम्मेदारी भी आपकी होती है। ये मेरा आपसे अनुरोध है।
पंजाब से हैं लता जी, स्वागत है आपका।
नमस्कार मैडम।
जी नमस्कार।
नमस्कार वीर जी।
आदाब जी, धन्यवाद।
वीर जी, हमने ना लहसुन वाला बनाया था जूस निकाल के,
हम्म,
उसमें लहसुन जो हम ग्राइंड करके पा सकते हैं और कितना पाएं?
ठीक है, ठीक है और कोई सवाल तो नहीं आपका?
जी।
हाँ जी है जी। अगर मैं संतरा और किन्नू खा लूं
हम्म,
हम्म।
तो मेरे को तंग करता है, यानी कि डकारें आने लगती हैं।
अच्छा,
जी।
हाँ जी।
हाँ, हज़म करता है संतरा और किन्नू और नींबू हज़म करता है। डकार अगर एक दो बार आ जाती तो कोई बात नहीं है। इसका काम हाजमा है क्योंकि इसमें विटामिन सी है और बहुत ज़्यादा है तो फिर इलाज भी है इसका। अच्छा, ये जो लहसुन का लोग समझ नहीं पाते, लहसुन एक लीटर जूस निकालना है या लहसुन छील के उसको इतना बारीक पीस लें कि वो एक किलो के करीब हो, चाहे वो ग्राइंडर में पीसें या कुछ भी पीसें। आजकल तो सब घरों में ग्राइंडर है, तो उसको आप यूज़ कर सकते हैं। एक किलो का एक किलो ही आप अगर पीस दें तो फिर वो जूस निकालने की भी ज़रूरत नहीं, बारीक हो जाए बस, खूब बारीक के तरल पदार्थ सा हो जाए वो। और फिर इनको मिलाकर आप तीन तीन चम्मच दो तीन बार दिन में खाने के बाद लिया करें। दुनिया का अच्छे नुस्खों में कहलाता है ये ये अरबी नुस्खा कहलाता है। अरब में जैतून का सिरका पैदा होता है, लेकिन यहाँ पर लोग इसको बनाते हैं तो कोई गन्ने का सिरका डाल देता है, इसमें कोई अंगूर का डाल देता है, कोई जामुन का डाल देता है, तो कोई सेब का डाल देता है। तो वो काम करें तो अधूरा करें, ये पूरा काम करता है अपना। आप कभी इसको बनाएं, आप बना ही रहें और इस्तेमाल करें तो आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी।